आज हम लोग बनाने जा रहे हैं खारी और इसके लिए सबसे पहले मैंने लिया है एक बर्तन और बर्तन में मैंने डाल लिया है दो चम्मच मलाई दोस्तों यह मलाई फ्रिश में रखी हुई थी तो इसलिए यह कड़ी है उसमें एक चम्मच मैदा डाला और इन दोनों को अच्छे से फेंट रहे हैं इसको अपने आप हांथों से फेट सकते हैं या फिर अगर आपके पास विस्कर है तो आप उससे भी फेट सकते हैं बट यह बहुत अच्छे से आपको फेटना है और जब आप इसको फेंट लेंगे तो यह कुछ इस तरीके का देखेगा दोस्तों मलाई की जगह आप बटर या फिर डालडा का भी यूज़ कर सकते हैं बट इसमें आपको रिफाइंड ओयल का नहीं यूज़ करना है यह इसमें घी आपका मोल्टिन फॉर्म में नहीं होना चाहिए दे जिशी घी या फिर बटर जारे चीज़ों के यूज़ कर सकते हैं तो अब हमारा यह बिलकुल रेडी है इसको फेंट के कुछ इस तरीके का टेक्शर आ जाएगा इसको मैंने दूसरे प्लेट में निकाल लिया अब मैंने लिया है एक कटोरी मैंदा उसमें एड़ किया नमक और यह है रोस्टेड जीरा जिसको कि मैंने पहले ही रोस्ट कर लिया था अब हम इसमें थोड़ा डाला रिफाइन जिससे कि हम इसको मोयन करेंगे और अब हम इसको डो बना लेंगे डो बनाने के लिए दोस्तो थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसको डो बनाए और साथ पानी डालने के भी पहले हम चेक कर लेंगे कि मोयन हमारा सफिशिंट है और उसके लिए मैदे को मुठी से बांधा और हम नेक्स्ट इसमें आड़ करेंगे नीबू का जूस जो क कि आदा नीबू मैं यूस कर रही हूँ इसके बीज को मैंने पहले ही हटा लिया और इसको इसको स्क्वीज कर लिया इसमें नीबू का जूस डालने से हमारी खारी बिलकुल फूली फूली सी बनेगी इसमें लेयर्स पी अच्छे आ जाएंगे तो थोड़ा थोड़ा पानी डालके इसको डो बनाएं और अब हमारा डो बिलकुल रेडी है डो जो बनाना है ये हमें पूरी का डो बनाते है उसे थोड़ा है ताइट बनाना है यस डो को मैंने छह पार्ट में कर लिया छहाई लोई बनाई और फिर हम इनको रोटी जैसा पेलेंगे तो उसके लिए मैंने मैदा से डस्ट करते हुए इनको बेल लिया दोस्तो जीरा इसमें बिल्कुल ऑप्शनल है अगर आपको जीरा नहीं पसंद है तो आप इसमें नहीं भी डाल सकते हैं कर सकते हैं तो बिल्कुल पतली रोटी के शेप में इसको बेल ले आप देख सकते हैं इतना ट्रांस्पेरेंट है कि मेरा हाथ नीचे देख रहा है तो फिर से मैदे से इसे डस्ट किया और नेक्स्ट लोई ली उसको भी मैंने कुछ इसी तरीकी से बेल लिया रोटी के शेप का याद रखे कि मुझे छे रोटिया बनानी है और यह सभी इक्वल साइज की सिमिलर साइज की बननी चाहिए और इस तरीके से सारी रोटिया मैंने बेल ली मैंने छे रोटियां बनाई हैं उसके बाद यह जो क्रीमी टेक्स्टर तयार किया है उसको रोटी के उपर लगाएं इसको बहुत ही अचछे से अपने हाथों से स्प्रेड करें जैसे ब्रेड के उपर हम बटर स्प्रेड करते हैं उसी तरीके से इसको बहँत ही अच्छे से पूरे रोटी पे फैला लें इसको आप चम्मत से भी स्प्रेड कर सकते हैं अब लिया दूसरी रोटी को और उसको उसके उपर रख दिया दूसरी रोटी के भी उपर हमें कुछ इसी तरीके से क्रीमी टेक्श्र को स्प्रेड करना है बहुत ही अच्छे से इसे फैला के अपने हाथों से चारो तरफ फैला दे हुए लगाएं कोई भी जगे शूटने ना पाएं फिर तीसरी रोटी को भी मैंने इसके उपर रखा सिमिलरली हम इसके उपर भी वही काम करेंगे और क्रीम को फिला लिया चौथी रोटी भी इसके उपर रखा इसी तरीके से हम सभी रोटियों के बीच में क्रीम को लगाते हुए मासे आपालम करेंगे जपे एसमिलरावी रोटी रे माईसे अबूदका में पड़से रिबमाते ही अपर बीच्एं करेंगे तिया रे रीचित longtemps इसका माईसमेद Iills getan और फाइनली जब आप लास्ट रोटी को इसके उपर रखें तो उसके उपर भी क्रीम को अच्छे से स्प्रेड कर दें लास्ट रोटी के उपर भी स्प्रेड करने के बाद आप कुछ इस तरीके से इसे फोल्ड करें दोस्तो फोल्ड इस तरीके से करना बहुत जरूरी है तभी आपके खारी में एक अच्छी लेयर आएगी पहले साइड से किया दूसरे साइड से किया फिर आपके जो दो साइड बचे हैं उनको भी अच्छे से फोल्ड करें और क्रीम को लगाते हुए आप इसे फोल्ड करके कुछ इस तरीके से रेक्टेंगुलर शेप दे दे क्रीम से इसे बिलकुल लॉक कर दे दोस्तों यह सारा काम आपको बहुत हलके हाथों से करना है इसे बहुत ही तेज दबाए ना अधर्वाइस जो आपकी लेयर्स हैं वो आपस में चिपक जाएंगी तो रेक्टेंगुलर मैंने शेप दे दिया है और फिर मैंने इसे एक प्लेट में रखा उसके बाद आपको इसको ढखके 20 मिनट के लिए फ्रीजर में डाल देना है इधर साइड में हम इसको बेक करने के लिए कड़ाही तयार कर रहे हैं तो इस कड़ाही में मैंने नमक डाला नमक में फिर स्टैंट लगाया और इसको मीडियम फ्लेम पे हम 10 मिनट के लिए प्री हीट कर लेंगे दोस्तो 20 मिनट बाद जब हमारा डो पूरी तरीके से सॉलिड हो चुका है तो उसे मैंने निकाला आपको इसको फ्रीज में रखना बिल्कुल कमपल्सरे स्टैप है इसमें इतना घी लगा होता है कि वो क्रीम इतना लगा होता है कि वो आपको बेलने में बहुत प्रॉब्लम होती तो आप इसको फ्रीज में रखने के बाद जब निकालें तो कुछ इस तरीके से मैदे से डस्ट कर लें और उसको अब हम फिर से उसको डस्ट करके वो हम चौकोर ही रखें और इसे बिलकुल हलके हाथों से बेले साथ ही अगर अभी तक आपने इस चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें फ्रेंड्स और फैमली के साथ शेयर करें और इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें आपने देखा एक किस तरीके से मैंने इसे बेला और इसकी ठीकनिस का भी जरूर ध्यान रखें ये बहुत पतला या मोटा नहीं होना चाहिए और अब हम इसके किनारों को चाकू की हेल्प से शेप दे देंगे क्योंकि ये हमें रेक्टेंगुलर पीस चाहिए तो एक चौकोर चौकोर टुकडे में हमें इसे काटना है तो इसलिए हमें इसको किनारों को निकालना जरूरी है और ये जो किनारों से निकाल रहे हैं वो आप वेस्ट ना करें उसे भी आप बेक कर लें चारों तरफ से मैंने इन्हें नाइफ की हेल्प से स्ट्रेट कर लिया और उसके बाद इनको खुछ इस तरीके से काट लें आपको जस पर शेप का यह चाहिए तो उस शेप का आप इसे काट सकते हैं बट जो आप बेकरी में खारी लेते हैं वह कुछ इस शेप का होता है इसलिए मैं इन शेप में ही काट रहे हूं जो हमारा बेक्टिन होगा उसे हम ग्रीज कर लेंगे मैंने इने रिफाइंड ओल से ग्रीज कर लिया और फिर जो पिसिस मैंने काट के रखे हैं उनको इस प्लेट में लगा दिया अब मैं इनको जब हमारा कडाही बिल्कुल रेडी है बेक करने के लिए तो उसमें रख दिया इस प्लेट को बहुत ही सावधानी से रखें कडाही आपकी बिल्कुल गरम है और इसको ढग दें दोस्तो अप्रॉक्सिमेटली ट्वेंटी मिनट्स बाद आप इसे खोलें और इसको धाग दें चिम्टे की हेलब से आप इसे पलट दें आप देखेंगे इसका कलर एक साइट ब्राउन होना शूरू हो गया है घोल्डन ब्राउन टाइप का आपका ये हो गया है तो आप इसे पलट दें हर एक पीस को पलटना बहुत जरूरी है क्योंकि यह अब आपकी दूसरे साइट से सिखेगी और फिर से इसे ढख दें दोस्तो अप्रॉक्सिमेटली ट्वेंटी टू थर्टी मिनिट बाद यह मैंने थर्टी मिनिट बाद खोला तो कुछ इस तरीके से मुझे मिला यह बिल्कुल बेक हो चुका है अब आपकी डेश बिल्कुल रेडी है आप देख सकते हैं यह किस तरीके से ब्राउन हो गया है गोल्डन ब्राउन और अब आप इसे चाय के साथ शाम को इवनिंग स्नाक्स की तरह यूज करें यह बहुत ही स्वादिस लगता है प्लस यह बहुत ही healthy dish है because इसमें आपने देखा कि कोई oil यूज नहीं हुआ बहुत ही minimum quantity of oil यूज हुआ तो और आप इसकी crispiness को देखी सकते हैं खारी को बनाना काफी easy है बट इसको आप सही तरीके से बनाएं हर एक पीस बिल्कुल सिक्के golden brown हो गई है तो यह बिल्कुल मज़ेदार नाश्ता आपका ready है यह आप इस तरीके से इसको serve कर सकते हैं आप चाय के साथ कौफी के साथ आपके घर पे कोई भी गेस्ट आया तो आप इसे तुरंद बना के उसको खिला सकते हैं और मैं इसे तोड़ के भी आपको दिखा रहे हूं कि इसके अंदर यह कि तक्र झाल झाल झाल